दोस्तों, आज मैं आप लोगों शाथ में अन्बॉक्स करने वाली हूँ एक छोटा सा प्यारा सा मंदिर जो की मैंने मंगाया है फ्लिप कार्ड से और जो की अन्बॉक्स कर रही है मेरी बेटी जानवी और ये मंदिर मैंने उसी की कहने पर मंगाया था क्योंकि उसको बड़ा शौक था कि मुझे मंदिर चाहिए ममा मुझे मंदिर चाहिए तो मैंने इसको ओर्डर किया था फ्लिप कार्ड से तो आज इसकी अन्बॉक्सिंग आप लोगों को शाशेर करने वाली हूँ आई होप आपको अच्छा लगेगा वीडियो को पूरा देखेगा एंड तक लगी हुए है इस तरह से और में छारों कौनों पर भी फॉर्म शीट लगी हुए है इस तरह से यह देखेए बहुत अच्छी पैकेजिंग में यह मुझे रिसीव हुआ है कोई भी प्रॉब्लम नहीं थी मतलब किसी भी तरह से और यहां पे दिखिए इसे बबल रैप में ब् passions रेप किया गया था। यह देखें बबल रैप है बबल रैपस रैप किया गया थाकि इसको कोई बी नुक्सान ना हूँ बहुत अची पैकेजिंग में यह आया है तो दिखें यह बबल रैप में हटा दूझे वे से कि यह फॉर्म शीट में अलग हटा दे रही हूं क्योंकि यह फॉर्म शीट अभी काम नहीं है अपर और यह के बबल स्रैप में ने हटा दिया है यह देखिए कितना सुन्दर मंदिर है यह कितना प्यारा मंदिर है बिल्कुल मार्वल लूक लग रहा है इसका और अभी देखिए यहां पर ना दो पेज कसे हुए हैं यह पेज में हटा दूंगी इसमें से यह पेज हटा दूंगी यह देखिए यह पेज हटा दिया है पेज निकले हैं इसके अंदर से दो एक इधर से एक उधर से तो यह देखिए यह पेज हटा दिया है यहां से भी तो अभी देखिए इसको मैं देख रहे हैं देखिए यह देखिए यह इस तरह से न इसके उपर फिट हो जाएगा तो मतलब ब्रीव नहीं गट सकती कि मतलब इस तरह से पैकेजिंग होगी इसकी यहां पर देखिए दो पेज कर जाएंगे आराम से कोई दिक्कत नहीं होगी आपको दो पेज इधर एक पेज इधर एक पेज इधर दोनों तरफ कर जाएंगे यह तो यहां पर देखिए पेज कर जिती हैं और अभी देखिए इसका फाइनल लुक यह देखिए इसमें एक दराज यह वाली है और एक प्लेट दी हुई है जिसमें कि आप धूबती वगरा कुछ भी जला कर रख सकती हो इस तरह से तो काफी अच्छी मतलब इसमें दिया हुआ है और काफी अच्छी पेंटिंग गी हुई है तो भी कोई देखेगा वो आपको यह नहीं कहाएगा कि लगडी का बना हुआ है यह हमेशना आपको ऐसा ही लुक्त फिलिंग देगा जैसे कि आपने ही मार्वल का बनवाया हुआ हूँ अभी मैं इसको पास से भी दिखाऊंगी और मेरी डॉटर बहुत ज़्यादा एक्साइटिट थी इसको लेकर क्योंकि उसको बहुत पसंद था यह वाला मंदिर इसमें दो ना पीछे हुकते हुए हैं हैंग करने के लिए आप इसे दिवार पर हैंग कर सकते हो नीचे ना छोटे-छोटे से पैर भी दे हो हैं ताकि आप इसे कहीं पर रखना चाहते हो इस टूल पर यह टेवल पर तो वहां रख भी सकते हो इसली आपको कोई पेंट हो रखा है ना पेंट बहुत अच्छा हो रखा था पेंट अगर आप हाथ से चोग ना तो उब्रा हुआ है पेंट इसमें मतलब ऐसा नहीं है कि खाली फिनिशिंग के लिए वैसे ही दिया हुआ है के वल दिखावे के लिए लेकिन पेंटा उब्रा हुआ है obwohl बहुत बारीकी से पेंट किया हुआ है बहुत अच्छा पेंट लग रहाता इसका क्या हुआ और इसके अंदर जो छोटी सी ट्रेत यह थी प्लेट इस पर आप धूबती अगर बती कुछ भी जला कर रख सकते हो धूबती जला सकते हो जोद जला सकते हो इस तरह से मुझे तो यह मंदिर बहुत ही अच्छा है आप इसमें थोड़ा बड़ा साइज भी ले सकते हो कलर भी तूसरा ले सकते हो डिफरेंट कलर अगर आपको लेना है तो अभी मैं इसको मंदिर को लगवा रही थी दिवार पर तो यहां पर ना मेरा यह टंगा हुआ था वाल डैकोर तो मैंने इसको निकलवा दिया था यहां से और यहां पर दिखे दिवार पर मैं लगवा रही हूँ और एक बात और मुझे आप लोगों को शाद बतानी थी कि मेरे पास घर में मतलब इतनी ऐसे जगह नहीं थी कोई भी कि जहां पर मैं मतलब साउथ की तरफ या फिर मतलब कहते हैं न कि या तो पूरव की दिशा में लगना चाहिए या उत्तर की दिशा में लगना चाहिए मंदिर लेकि मेरे घर में ऐसी जगह नहीं है कि मैं इस तरह से मंदिर लगा सकूं तो मैंने एक दो लोगों से पूछा था तो उन्होंने बोला था कि ऐसा जरूरी नहीं होता है कि आपको मतलब इसी तरह से रखना है मंदिर क्योंकि कुछ लोग किराय की घर में भी रहते हैं कुछ लोग फ्लैट्स में भी रहते हैं तो उसमें ऐसा कुछ डिरेक्शन वगरा का इतना ज्यादा नहीं हो पाता है तो आपका मन में श्रधा होनी चाहिए विसास होना चाहिए और आप अपनी श्रधा के अकॉर्ड और यह रूम के बाहर जो इस्पेस है इसमें भी बस यही वाली वाल्व है एक वाल्व पर किचिन है मतलब एक वाल की साइट किचिन है और एक की तरफ विंडो है तो इसी विज़े से मेरा मंदिर इसी वाल्व पर फिट बैट रहा था बाकी आप लोग मुझे बताना कमेंट में कमेंट करके कि मैं कहां रखूं तो यहां पर देखिए मेरे भगवान जी सैट हो चुके हैं तो यह मेरी डॉर्टर कर रही है पर पूजा भी उसको बड़ा मतलब मन था कि मैं पूजा करूं मैं पूजा करूंगी मंदिर में लो हो इसमें मन बहुत जादा भगवान जी नहीं रखे थे क्योंकि मुझे न इसमें भीड भान नहीं घरनी थे वैसी पूजा अपनी जoot कभी होती है जिसे कोई वरत होता है यह फेस्टिवल होता है तो बैठकर ही करनी होती है पूझा तो वह मैं अपनी अंदर ही कर लूंगी बैटकर चॉब की वग्यरा लगाकर लेकिन यह डेली की पूजा की पपस से लिया था वंदीर और में न साइड में में दिवार वाला नहीं लिया था क्யूंकि इसे ना घैश फीज़ाती मंदिर मीनिस साइड मरे और दरवाजजें है तो आप लोग बताना मुझे कमेंड box में कमेंट करके कैसा लगा आप लोगों को यह मंदिर तो यहां पर देखिए में डॉटर ने धूबती जला दी है और वह अभी देखिए आरती भी करने वाली और यहां पर मेरा बेटा भी खड़ा हुआ था वह भी बहुत ज्यादा परिशान कर रहा था उसको पूजा करते व तो आप लोगों को यह मंदिर कैसा लगा और इसका लिंक मैं नीचे डिसकर्शन बॉक्स में दे दूंगी और इसके प्राइस की बात करूँ तो प्राइस है इसका 1350 रुपे